हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं Suji ka halwa। इसके लिए लगेगा आपको थ्री इंग्रेडिएंट जो कि रहेगा सेम मेजरमेंट में। आधा कप घी, आधा कप सूजी और आधा कप शुगर। सबसे पहले पैन में हम वन टेबलस्पून घी गरम कर लेंगे। उसके बाद काजू और बादाम को लो मीडियम फ्लेम पर हम फ्राई कर लेंगे ताकि हल्के हल्के गोल्डन ब्राउन हो जाएँ। इससे टेस्ट दुगना हो जाता है और सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाती है। ये देखिए, ये गोल्डन ब्राउन होने लगे हैं। इसमें अब मैं डालूँगी एक मिनट के लिए पिस्ता और किशमिश। इसको भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसको भी मैंने चला लिया है लो फ्लेम पर। ये देखिए, हमारे हल्के गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और अब हम इसको निकाल लेंगे एक बर्तन में। इसी पैन में अब मैं घी डाल रही हूँ। बस एक टेबलस्पून घी बचा लूँगी और इसी में हम डाल देंगे हाफ कप सूजी। ये देखिए, मैं यूज़ कर रही हूँ बारीक सूजी जो कि आपको इजीली मिल जाती है मार्केट में। अब हम इसको रोस्ट करना स्टार्ट करेंगे लो मीडियम फ्लेम पर जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए और इसका कच्चापन निकल ना जाए। अच्छा फ्रेंड्स, नॉर्मली लोग क्या करते हैं कि सूजी को अलग से भूनते हैं, शुगर सिरप अलग से बनाते हैं, तो आप वैसे भी ये हलवा बना सकते हैं, लेकिन आज मैं बनाऊंगी दोनों साथ में ही, जिससे हमारा हलवा फटाफट भी बन जाएगा और टाइम भी नहीं लगेगा। इसको मैंने भुना है चार मिनट के लिए। अब हम डालेंगे वन टेबलस्पून बेसन और वन टेबलस्पून आटा। इसको डालने से क्या होगा फ्रेंड्स, जो बाइंडिंग है वो काफ़ी अच्छे से आ जाएगी। नॉर्मली क्या है, सूजी सूख जाती है और थोड़ी खुली खुली हो जाती है बाद में, तो इसलिए हम ये दोनों चीज़ें डाल रहे हैं बाइंडिंग के लिए, और साथ ही इसका जो टेस्ट आता है वो अलग से ही निकल के आता है। इसके डालने के बाद भी हम इसको और भूनते जाएंगे तीन से चार मिनट के लिए, जिससे इसका कच्चापन भी अच्छे से निकल जाए। अच्छा फ्रेंड्स, आज जो मैं हलवा बनाने वाले हूँ ना, वो नवरात्रि और अष्टमी में जो दिया जाता है ना हल्का येलो कलर का, वो मैं बनाने जा रही हूँ। ये अच्छे से पक गया है। ये कैसा पता लगाएं, तो सबसे पहले तो मुझे इसकी अच्छे से खुशबू आ रही है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, इसका जो घी है ना वो ऊपरी सतह पर फ्लोट हो रहा है। देखिए, आपको दिख भी रहा होगा, और हल्के हल्के से बबल्स भी आ रहे हैं ऊपरी सतह पर। तो ये तीनों निशानियां हैं कि अच्छे से पक गया है। अब हम इसे स्टेज पर डालेंगे पानी। पानी हमें कितना डालना है, जैसे कि हमने हाफ कप सूजी डाला था तो one is to three means डेढ़ कप इसमें हमें पानी डालना है। ये रूम टेम्परेचर वाला पानी मैंने डायरेक्ट डाल दिया है। और फ्रेंड्स, आप याद रखिएगा, आपका जो पानी है वो डायरेक्ट उबल भी सकता है अगर आपकी कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म है तो।
अब हम इसको पकाएँगे मीडियम फ्लेम पर। एकदम हाई फ्लेम पर हमें नहीं पकाना है क्योंकि जो पानी है वो जल्दी सूख जाएगा। हम इसको तब तक पकाएँगे जब तक कि ये सूजी पानी को अच्छे से अब्जॉर्ब ना कर ले। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप शक्कर। शक्कर डालकर हम इसको और चलाएँगे दो से तीन मिनट के लिए। शुरू शुरू में क्या होगा, जो शक्कर है वो भी अपना पानी छोड़ेगी, उससे जो सूजी है वो अच्छे से सेट हो जाएगी और अंदर से बढ़िया सी रसीली हो जाएगी। थोड़ी देर इसको चलाते जाइए। ये देखिए फ्रेंड्स, जो चीनी है उसने काफ़ी सारा पानी छोड़ दिया है। तो इस स्टेज में हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसको पकने देंगे तीन से चार मिनट के लिए और ढककर इसको रख देंगे। इससे क्या होगा, आपकी सूजी अच्छे से फूल जाएगी, मीठी हो जाएगी और अच्छे से सेट हो जाएगी। अब हम लिड हटा के चेक करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हलवा हमारा कितना अच्छा बना है, एकदम सूखा सूखा सा नहीं है और ज़्यादा गीला भी नहीं है। अब हम इस पर डाल देंगे कुछ इलायची के दाने और साथ में फ्राई किए हुए ड्राई फ्रूट्स। साथ में हम डालेंगे केसर का पानी। मैंने कुछ रेशे दो टेबलस्पून गर्म पानी में भिगो के रखे थे ताकि अच्छा सा कलर आ जाए। सारी चीज़ें डालने के बाद अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। अब हम इसको पकाएँगे सिर्फ दो मिनट के लिए। अब हमें और ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये जो हलवा होता है ना फ्रेंड्स, ये खास दिन बनाया जाता है अष्टमी में कन्या भोजन के लिए और साथ में परोसा जाता है काले चने और पूरी के साथ। इसी रेशियो से फ्रेंड्स अगर आप हलवा बनाएँगे तो आपका भी हलवा बनेगा एकदम परफेक्ट। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख पा रहे हैं हलवा कितना सॉफ्ट, मुलायम और रसीला सा बना है। इसमें मैजिक थिंग जो है वो है इसका प्रॉपर मेजरमेंट। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो please like, share, subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and see you.